नमस्कार दर्सकों स्वागत है आपका हमारी चैनल सेक्रेट ओफ लाइफ पे आज की वीडियो धनूरासी वालों के लिए है कि धनूरासी को और स्पेसली सनी पर है कि सनी धनूरासी वालों के लिए कैसा फल देते हैं जीवन में सनी को कैसे अनुकूल करें और अब जब की साड़े साथी आपकी खत्म होने जा रही है 17 सनुरी 2023 को जब कुम्ब में गोचर हो जाएगा तो कैसा फल आपको शनी देगे इस पर हम चर्चा करेंगे वस्तार से इसको ध्यान से समझेगा क्योंकि सनी का गोचर जो है शनी भी आपके लिए बहुत ही इंपोचर प्लानेट बनते हैं तो इसका क्या असर आपके लिए होगा और ये दूरगामी परिनाम मतलब पूरी जिंदगी को लेकर के भी बात करेंगे और जो कैसे अनुकूल करना है इनको शनी के रिजल्ट को उस पर भी बात करेंगे और जो ये कुंभ में गोचर कर रहे हैं साड़ी साथी खत्म हो रही है उसका क्या रिजल्ट रहे का उस पर भी बात करेंगे सबसे पहले देखिए धनू लगन और धनू रासी के आप अगर हैं तो आप एक अच्छे वेक्ति हैं आपको एक अच्छा वेक्ति कहा जा सकता है गुरू आपके राशी के मालिक होते हैं वैसे तो आप जो होते हैं असपस्ट वादी होते हैं, असपस्ट बोलते हैं बातों को, ज़्यादा लगा बजा के बोलना आपको पसंद नहीं है, और थोड़ा भी कोई घुमा के आपको बात बोले, ये बात आपको पसंद भी नहीं आती है, और उसके साथ-साथ एंगर आपका है, एंगर बहुत ज़् आप में लेकिन जितना होता है जब आता है तो कसके आता है लेकिन चला भी उतना ही जल्दी जाता है कूल भी उतने ही जल्दी हो जाते हैं और इस पेसली जब आपको अपनी गलती रेलाइज होती है तो आप चुप हो जाते हैं आपका एक प्रॉब्लम है कि आप तुरत जाग होता है इसमें कहीं कोई दोबत नहीं है लेकिन अगर आपको अपनी गलती का relation हो जाए तो आप सांथ हो जाते हैं पर गलती को मानने में थोड़ी देर करते हैं ये थोड़ा सा आहंग आपके लिए ठीक नहीं होता है और ये जो चीजे मैंने बताई हैं आपके बाले में personality trait के बारे में इसका reason देखिए क्या है इसका reason ये है कि सनी कैसा फल देते हैं ये इस बात को समझने के लिए आपको अपना personality trait समझना पड़ता है reason behind that कि सनी जब साड़े साती चलाते हैं तो देखिए लगन से एक घर पीछे फिर लगन से एक घर बात गोचर करते हैं तो सबसे ज़्यादा प्रभाव में किसको लेते हैं लगन को यानि कि इनसान को तो इनसान को जब ये अपने प्रभाव में लेते हैं तो इनसान को मतना शुरू करते हैं आपके लिए जो period रहा है अभी तक का जो साड़े साती का ये period चला है जिन्दगी का ये most difficult period रहा है जहां आपको शनी ने काफी तरासा है काफी कस्ट भी दिये हैं काफी परिशानिया भी दिये हैं और कई सारे experiences भी आपको दिये हैं तो हम उसमें detail में नहीं जाएंगे कई videos में आपको ये सब चीज़ें बता चुके हैं तो जो सनी का result आपके लिए होता है देखिए सनी यहाँ पे second house और third house के मालिक होते हैं second house हमारे धन का होता है धन संचे का होता है परिवारिक सुक का होता है कुटोंब शुक का होता है पैत्रुक संपत्ती का होता है इन सब चीज़ों का घर होता है तो बहुत ही शुक भाव भी परिवारिक शुक का भी भाव इसको कहते हैं ठीक है इन लॉज के शुक का भी भाव होता है तो ये सब चीज़ों का मालिक होकर के second house अपने अंदर बहुत सारी चीजें अपने जिन्दगी का समयटे हुए है तो इसके मालिक यहाँ पे सनी हो जाते हैं और third house के प्राकर्म के भी मालिक होते हैं public dealing के भी मालिक होते हैं छोटे भाई बहन के भी मालिक होते हैं तो यहाँ पर जो शनी का result होता है छोटे भाई बहन से शुख प्राप्ती में दिक्कत कराते हैं प्राकर्म भी आपको कराते हैं प्राकर्म निस्चित रूप से देखिए जब सनी प्राकर्में सो जाते हैं ब्रिस्चिक में और धनू में तो प्राकर्म आपको निश्चित रूप से बहुत कराते हैं और प्राकर्म कराने के बाद भी कई बार चीज़ें बिलकुल नहीं देते हैं सनिदेव आपको लेकिन जब ये देते हैं तो आपके लिए दिखिए धन भाव के भी मालिक होते हैं ये धनू वालों को बहुत उपर लेजानी की भी संभावना बनाई रखते हैं इस कुनली में बहुत ज़ादा धन संचे की भी संभावना बनाते हैं लेकिन आप इसको अनुकुल करें कैसे सबसे पहले दिखिए जितनी भी चीजें आपको शनी देम ने समझाई है साड़े साथ साल की साड़े साती में उसको इंप्लिमेंट करिए सनी आपके प्राकरम भाव के मालिक हैं प्राकरम में कोई कमी नहीं करिए अपने अंदर के एगो को अहंकार को बिल्कुल खत्म कीजिए वो थोड़ा आप में है जब आप नहीं accept करते हैं चीजों को, उसको बिलकुल खत्म कीजे, बाकि मैं आपको दिल का बुरा नहीं कह रहा हूँ, आपको मैंने कहा आप अगर किसी पे गुसा करते हैं तो उसमें भी आपके लिए प्यार होता है, उस इंसान के लिए प्यार होता है, अपनी थोड़ी कमियों को कंट्रोन करें, प्राकर्म को बेहतर करें, प्राकर्म जितना कर सकते हैं करिए धन संचे के लिए सनी दे बहुत important planet आपके लिए बनते हैं अब है कि सनी की साड़े साथी आपको खत्म हो रही है थड़ हाउस में शनी का गोचर जा रहा है 17 जनवरी 2023 को इसका result आपके लिए कैसा है देखिए सबसे पहले साड़े साथी का खत्म होना ही अपने आप में एक अच्छा result है अपने आप में एक सुब संकेत है क्योंकि आपका सबसे पहले आप सनी के प्रभाव से मुक्त हो रहे हैं अभी मैंने कहा सनी जहां होते हैं वहां से एक घर आगे एक घर पीछे effect करते हैं तो जब जैसे ही बारवने घर में आते हैं आपके आगे आप पर effect करते हैं जब आप पर आते हैं पूरी तरह से effect करते हैं 2017 से 2019 तक हिला के रख दी आपको फिर 2020 में जब यहां चल रहे थे एक घर पीछे तो आपको effect करते हैं जब यह यहां से बाहर आएंगे आपकी personality से संप कमी आएगी आपके anxiety में कमी आएगी आपको जो बांध कर रखा है सनी ने साड़े साथी में यह बांध के रख देते हैं चारो दिसाओं से कुछ नहीं करने देते हैं इंसान को मतलब एक ऐसे लेवल पर ले जाके खड़ा कर देते हैं आदमी को समझ नहीं आता क्या करें और उस इस्तिती में चाकर के आदमी को ज्यान देते हैं कि क्या उसको सुधारना है किस पर उसको बिलीव करना है किस पर उसको बिलीव नहीं करना है बहुत सारे ज्यान आपको यह ऐसा देते हैं जो कि जिन्रल अवस्था में आपको नहीं पता चल सकता related to real picture of your family membership हैं आपके पर सब चीजें अच्छी होती हुई नजर आएंगी सारे साती में जितनी परिशानिया हुई हैं वो सब कम होती हुए आपको 17 जनवरी 23 के बाद से नजर आएगी थर्ड हाउस में बैठे सनी सकेंड हाउस को बल देंगे तो धन संचे की संभावना को भी बढ़ाएंगे भाई और मान सम्मान को सड़े साती में सनी एकदम कम कर देते हैं प्रभाव और मान सम्मान में बर्धी आपके दिखाई दे रही है तो ये सब चीजें आपको सनी के गोचर से प्राप्त होती हुई दिख रही है और उसके साथ देखिए ये एक गोचरी आधारिक विवस्ता है इस इसके साथ-साथ बाकी सभी ग्रहों की स्थिति आपकी कुंडली में कैसी है, इस पर भी मिर्भर करेगा कि आपका life कैसा चल रहा है, सनी की खुद की position आपकी कुंडली में कैसी है, बाकी ग्रहों की स्थिति कैसी है, महादसा किसकी चल रही, अंतरदसा किसकी चल रही, लगन कुंडली की position क्या है, नॉमांस कुंडली की position क्या है, ये सब मिलकर determine करेगी, आपका life कैसा चल रहा हो चलने वाला, आगे कैसा चलने वाला है, तो एक ठोस decision तक पहुचने के लिए, या अपने बारे में और अधिक जा करिएगा, क्योंकि बहुत कोसिस करता हूँ आपको अच्छे साथ चानकारी देने की, और चैनल को सब्सक्राइब कर लिएगा, थैंकि यू सो मच,